हेलो स्टूडेंट्स, मैं अभिनव शर्मा। तो इस लेक्चर के अंदर हम नेक्स्ट थ्योरम डिस्कस करेंगे जो MSc first sem differential equation के पेपर में है हमारे पास, gronwalls inequality. तो सबसे पहले इस थ्योरम की स्टेटमेंट देखते हैं हम। Let U T and V T be two non negative continuous function on interval A B and let c greater than equal to zero be constant and vt is less than equal to c plus integration a to t vs us ds for t belongs to ab, then vt is less than equal to c exponential of integration a to t us ds where t belongs to interval ab. तो इस थ्योरम के अंदर हमें क्या करना है, हमारे पास जो यू टी और वी टी है वो हमारे पास कोई दो नॉन नेगेटिव कंटिन्यूस फंक्शन है इंटरवल ए बी में, और c greater than equal to zero constant है, और हमें वी टी की वैल्यू ये भी गिवन है, तो हमें वी टी की value less than equal to c exponential of integration a to t u s d s ये प्रूव करना है। तो इसके अं-, इस थ्योरम में हम दो केसेस लेके चलेंगे। फर्स्ट केस में हम c greater than equal to का के ग्रेटर देन ज़ीरो का केस करेंगे, और सेकंड केस में हम c is equal to zero वाला केस करेंगे। मतलब फर्स्ट में स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन ज़ीरो और सेकंड में इक्वल टू ज़ीरो। तो सबसे पहले फर्स्ट केस देखते हैं हम। फर्स्ट केस के अंदर हम ग्रेटर देन ज़ीरो का केस लेके चलेंगे। तो हम सपोज करते हैं, let us suppose capital V T, ये कैपिटल वी टी है हमारे पास। कैपिटल वी हम वी टी हम क्या मानते हैं, जो ये राइट साइड वाला पार्ट है ना इसका स्मॉल वी टी का, इसको हम कैपिटल वी टी मान लेते हैं, c plus integration a to t V S U S और डी एस। ओके, तो ये हमने कैपिटल वी टी मान लिया। तो फ्रॉम फर्स्ट से हमने इसको लेट अस से इक्वेशन वन नाम दिया। तो फ्रॉम फर्स्ट से क्या मैं ये लिख सकता हूँ, small V T is less than equal to capital V T, क्योंकि मैंने कैपिटल वी टी इसको मान लिया है। तो मैंने यहाँ पर ये लिख दिया small V T is less than equal to capital V T. और मेरे को गिवन क्या है स्टेटमेंट में, स्टेटमेंट में मेरे पास गिवन है कि यू टी और V T non negative continuous function है। नॉन नेगेटिव है तो मतलब क्या है, पॉजिटिव है, तो ग्रेटर देन ज़ीरो होंगे। यू टी भी greater than equal to zero होगा, वी टी भी greater than equal to zero होगा। तो इन दोनों का अगर प्रोडक्ट करूँगा मैं, इन दोनों का अगर मैं प्रोडक्ट करूँगा तो मेरे पास क्या आएगा, तो वो ये दोनों भी क्या आएगा, इस इन दोनों का प्रोडक्ट, दो नॉन नेगेटिव नंबर्स का प्रोडक्ट मेरे पास क्या आता है, ग्रेटर देन इक्वल टू ज़ीरो आएगा। तो इन दोनों का प्रोडक्ट भी greater than equal to zero आएगा। अगर मैं इंटीग्रेट करता हूँ उसको फिर भी वो greater than equal to zero आएगा। तो मैंने यहाँ पर ये लिख दिया integration a to t V S U S. अब ये मैंने टी को एस से चेंज कर दिया क्योंकि मेरे पास लिमिट के अंदर टी है, तो ये मैंने टी को यहाँ से एस से रिप्लेस कर दिया और इंटीग्रेट पर इंटीग्रेट करने के बाद इसकी लिमिट्स की वैल्यू है जो वो ए टू टी है। ओके, जहाँ पर t belongs to interval a b से।
नाउ अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखो अगर ये वैल्यू हमारे पास क्या है, greater than equal to zero है, तो फ्रॉम इक्वेशन थर्ड से मैं क्या बोल सकता हूँ, फ्रॉम थर्ड से मैं यहाँ से कैपिटल वी टी क्या बोल सकता हूँ, तो ये value greater than equal to zero हो गई और ये वैल्यू सी है, तो मतलब वी टी किसके ग्रेटर देन इक्वल टू हो गया, सी प्लस ज़ीरो। ओके, तो मतलब ज़ीरो से तो बड़ा ही होगा, तो मैंने यहाँ से ऐसे लिख दिया कि V T is greater than equal to C plus zero और ये वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो होगी। क्यों होगी ग्रेटर देन ज़ीरो, क्योंकि सी क्या है, हम मान के चले हैं केस में greater than zero. Okay, now अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है डिफ्रेंशिएट इक्वेशन नंबर थ्री का। जैसे ही मैं इक्वेशन थ्री को का डेरिवेटिव करूँगा, यहाँ पर क्या आएगा, सी तो जी वी डैश टी करूँगा तो ये सी तो हो गया ज़ीरो, और इसको लिबनीज रूल की हेल्प से मैं सोल्व करूँगा। यहाँ पर देखो आप, सी तो ज़ीरो हो गया, लिबनीज रूल की हेल्प से इसको कैसे करूँगा मैं, यहाँ से, यहाँ से क्या होता है लिबनीज रूल, मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। ये होता है हमारे पास लिबनीज रूल। ओके, तो मतलब यहाँ पर जैसे ही मैं अप्लाई करूँगा इसके अंदर यहाँ पर, तो मेरे पास क्या आएगा, टी के रिस्पेक्ट में करना है, ये फर्स्ट टर्म यहाँ पर टी तो है नहीं, तो ये वाली टर्म तो होगी हमारी zero plus f of b alpha. F of b alpha का मतलब है ये फंक्शन, तो यू एस और वी एस और यू एस ये एज इट इज़ आ जाएंगे। ओके, साथ में ये अपर लिमिट पुट हुई है इस फंक्शन के अंदर, तो अपर लिमिट यहाँ पर टी है, तो इसके अंदर जैसे ही टी पुट होगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वी टी और यू टी, और साथ में डी बाई डी टी, क्योंकि अल्फ़ा में हमारे पास क्या है, अल्फ़ा अपर लिमिट है ना हमारे पास, तो डी बाई डी टी यहाँ पर आ जाएगा d by d by d t upon में डी टी। ओके, और यहाँ पर ये क्या है मेरे पास, बी अल्फ़ा, बी अल्फ़ा मतलब अपर लिमिट, तो ये टी पुट कर दी तो ये वन ही आ जाएगा। तो मतलब मेरे पास ये सेकंड टर्म बची, यहाँ पर क्या बचा मेरे पास, यू टी और साथ में वी टी। ओके, ये और ये थर्ड टर्म की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा हमारे पास, इसकी हेल्प से यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये थर्ड टर्म भी हमारे पास क्या जीरो नहीं हो जाएगी, ए अल्फ़ा मतलब लोअर लिमिट पुट करनी है, लोअर लिमिट क्या है यहाँ पर, ए है, यहाँ पर ए पुट करना है, वी ऑफ ए और you of ए, और साथ में क्या है d of d alpha, derivative t के रिस्पेक्ट में किसका, लोअर लिमिट का, डी ऑफ टी ए, ये क्या हो जाएगा, ए का कांस्टेंट का जो हमारे पास वो होगा वो क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा। ए का यहाँ पर ए है ना लोअर लिमिट, लोअर लिमिट का डेरिवेटिव करना है विद रिस्पेक्ट टू टी, तो वो ज़ीरो हो जाएगा, तो ए वाली टर्म भी हमारे पास ज़ीरो हो जाएगी। तो मेरे पास क्या बचा यहाँ से, यू टी और V T by Leibniz rule, हमने ऐसा लिख दिया सिर्फ यहाँ पर। अब गिवन क्या था मेरे पास कि जो ये स्मॉल वी टी था ये लेस देन इक्वल टू क्या था, हमने यहाँ पर किया था, कहाँ पर किया था, ये किया था, ये कैपिटल वी टी, तो यहाँ पर लिख दिया less than equal to U T और कैपिटल वी टी। तो इसको इस वी डैश टी अपॉन में वी टी नीचे लिया है इसके less than equal to U T, तो इसको इक्वेशन नंबर मैंने सिक्स नाम दे दिया। अब नेक्स्ट देखते हैं क्या है।
नेक्स्ट मैं क्या करूँगा, जो इक्वेशन सिक्स है उसको इंटीग्रेट करता हूँ अगर मैं, तो मेरे पास क्या आएगा, इंटीग्रेट कर दिया लिमिट्स ए टू टी, तो मेरे पास क्या आएगा वी डैश एस, ये टी क्योंकि लिमिट के अंदर है तो यहाँ पर टी एस से रिप्लेस हो जाएगा, यहाँ पर एस ले लेंगे हम, तो वी डैश एस अपॉन में V S D S less than equal to A to T U S D S. Okay, जैसे ही इंटीग्रेट किया तो ऊपर डेरिवेटिव है, नीचे फंक्शन है, तो लॉग आ जाता है इसका derivative log of V T. Okay, ये कैसे किया है, एक स्टेप यहाँ पर डायरेक्ट किया है, यहाँ पर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, क्या करेंगे यहाँ पर log of V of S A to T less than equal to A to T U of S और साथ में डी एस। ओके, ये अपर लिमिट पुट की, यहाँ पर लॉग ऑफ वी टी आ गया minus log of V A आ गया less than equal to A to T U S D S. यहाँ पर log M minus log N, log M by N यहाँ पर लगा दिया हमने, तो less than equal to A to T U S D S. Okay, तो ये लॉग इस साइड जाके क्या एक्सपोनेंशियल बन जाता है, तो हमारे पास, या फिर दोनों तरफ एक्सपोनेंशियल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, लॉग तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर एक्सपोनेंशियल आ गया A to T U S D S. तो वी ए की वैल्यू क्या आएगी, वी ए की वैल्यू जैसे ही मैं पुट करता हूँ तो मेरे पास क्या आती है, वी ए की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पर पुट करो थर्ड इक्वेशन में, यहाँ पर मैं वी अगर ए पुट कर देता हूँ तो ए टू ए ये तो ज़ीरो सी रह जाएगा तो हमारे पास कांस्टेंट, तो यहाँ पर यहाँ से लिखा हमने V A capital V A. Okay, तो ये वी टी अपॉन में C less than equal to exponential of this term, तो वी टी क्या आ गया less than equal to C exponential of integration A to T U S D S. हमें यही तो प्रूव करना था, हमारे पास ये गिवन था और हमें ये भी गिवन था हमारे पास वी टी, और हमें ये प्रूव करना था, ये हमने कर लिया। किस केस में, जब C is greater than zero. अब बात करते हैं इक्वालिटी के साइन की। सेकंड केस क्या है, अगर c इक्वल टू ज़ीरो हो तब क्या होगा। अगर c इक्वल टू ज़ीरो हो तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से क्या बोल सकता हूँ मैं, जो हमारे पास गिवन थी उस इक्वेशन से मैं क्या बोल सकता हूँ, अगर क्या हो हमारे पास c ज़ीरो हो तो ये पार्ट ज़ीरो हो जाएगा, तो V T is less than equal to A to T V S U S D S. तो यहाँ से मैंने ये लिख दिया। ओके, अब इसके अंदर भी हम केस लेके चलेंगे। क्या केस लेके चलेंगे कि एक बार ये इक्वालिटी होल्ड करे, एक बार क्या करे, स्ट्रिक्टली होल्ड करे। तो अगर इक्वालिटी होल्ड करे मतलब V T equal to A to T U S V S D S हो, ओके, तो इसका हमने डेरिवेटिव अब लिबनिज रूल की हेल्प से किया था कि सी तो उसमें ज़ीरो ही होता, हो जाता है, तो इस केस में भी इसका डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, जैसे वहाँ आया था वी टी और यू टी, क्योंकि उसमें सी तो ज़ीरो ही हो जाता है, इसमें सी पहले ही ज़ीरो है, तो ये इसका डेरिवेटिव आ जाएगा बाय लिबनिज रूल, लिख सकते हैं आप यहाँ पर। तो यहाँ पर ये हमारे पास क्या आएगा, small V dash T upon में नीचे V T is equal to U T. अब नेक्स्ट आगे देखते हैं क्या है, आगे क्या आएगा हमारे पास। नाउ अब क्या करना है हमें, अब क्या करना है, अब मैं कोई दो पॉइंट्स लेता हूँ इंटरवल जो हमें गिवन था A B, close interval A B, अगर मैं वहाँ से दो पॉइंट लेता हूँ और इंटीग्रेट करता हूँ इसको लिमिट इसकी ये टी और टी डैश, ओके, पहले इसको हमने इंटीग्रेट कर दिया within the limit T to T bar to T, okay, या टी डैश टू टी, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये टी है, लिमिट में टी है तो ये एस से चेंज हो जाएगा हमारे पास, ओके। और यहाँ पर इसका जैसे ही हमने क्या किया, इंटीग्रेट किया, डायरेक्ट लिख दिया यहाँ पर log of V T, okay. आप यहाँ इंटीग्रेट का साइन लगा के भी इसको कर सकते थे। तो यहाँ पर मेरे पास क्या आ जाएगा, अब यहाँ पर जैसे मैं पुट करूँगा log of T minus log of V T dash, okay, यहाँ पर भी इन्होंने डायरेक्ट किया है, जैसे मैं करता हूँ यहाँ से log of V T minus log of V T bar और is equal to, is equal to किसके है हमारे पास, is equal to integration T bar to T U S और साथ में डी एस, ओके। तो यहाँ से ये क्या आ जाएगा मेरे पास, log एम बाई एन बनेगा यहाँ से, मतलब log वी टी अपॉन में क्या बन जाएगा, log वी टी अपॉन में V T bar is equal to this term. तो ये हमारे पास एक्सपोनेंशियल बन जाएगा इस साइड जाके, ये वी टी हमारे पास यहाँ पर है is equal to V T bar इस साइड जाके और exponential of this term, okay. अब क्या करना है हमें, अब जैसे ही मैं लिमिट टी बार को ए की तरफ अप्रोच कराऊंगा, क्योंकि टी और टी बार जो हमने पॉइंट्स लिए थे वो इंटरवल ए बी से लिए थे, तो जैसे ही मैं टी बार को ए की तरफ अप्रोच कराता हूँ तो मेरे पास वी टी क्या आ जाता है, V A exponential A to T और U S D S, okay. Now और मेरे पास जो ये स्मॉल वी ए की वैल्यू आएगी, ये क्या आएगी मेरे पास, स्मॉल वी ए की वैल्यू अगर मैं निकालना चाहूँ तो मेरे पास कौन सी इक्वेशन से निकाल लूँगा मैं, यहाँ से निकाल सकता हूँ मैं, या फर्स्ट से भी निकल सकती है। Small V A, V A put करता हूँ तो ये मेरे पास क्या आ जाता है, A to A zero, okay. तो यहाँ पर मैंने जैसे ही क्या किया, ये अगर मेरे पास टर्म ज़ीरो हो गई, ओके, तो मेरे पास क्या आएगा, ये सारी टर्म ज़ीरो हो जाएगी, तो इक्वल टू क्या आ गया, ज़ीरो आ गया, ओके। नाउ अगर मेरे पास inequality स्ट्रिक्टली वैलिड करे, ओके, अगर स्ट्रिक्टली हो, ये तो मैंने इक्वल वाला केस लिया था, अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ इसी केस के अंदर कि ये स्ट्रिक्टली वैलिड करे तो वी टी क्या आएगा, V T less than, less than A to T V S U S D S. Now अब कोई एक सी डैश पॉइंट, क्योंकि अब ये जो मेरे पास इंटीग्रेशन वाली टर्म है ये क्या है, ग्रेटर है स्मॉल वी टी से। अगर मैं इसके अंदर एक छोटा सा पॉइंट सी डैश कोई ऐड कर देता हूँ फिर भी ये क्या रहेगी, ग्रेटर देन रहेगी, ओके। अब अगर ये अब ग्रेटर देन रही तो ये क्या केस फर्स्ट नहीं बन जाएगा, जो हमने फर्स्ट केस किया था, जिसके अंदर क्या था हमारे पास, अभी दिखाता हूँ मैं क्या था हमारे पास जिसके अंदर, ये रहा क्या यही केस नहीं बन जाएगा? इस टाइप का केस बन जाएगा। और इस टाइप का केस तो हमने ऐसे सोल्व कर चुके हैं हम। ओके, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, this become case first when c greater than zero hold for that case. तो वी टी की वैल्यू क्या आ गई, less than equal to c exponential of a to t U S D S. ये तो सोल्व किया था हमने, अगर इस टाइप का हमारे पास वी टी की वैल्यू हो तो ऐसा हो जाता है। ओके, नाउ अब अगर हम लिमिट सी को अगर जीरो की तरफ अप्रोच कराएं तो वी टी की वैल्यू क्या मेरी zero less than equal to zero नहीं आएगी, वी टी क्या आएगा, less than equal to zero आएगा अगर सी जीरो की तरफ जा रहा है। और हमारे पास गिवन क्या था कि V T greater than equal to zero है, क्योंकि हमारे पास यू टी और वी टी क्या थे हमारे पास, नॉन नेगेटिव कंटिन्यूस फंक्शन थे, नॉन नेगेटिव थे, greater than equal to zero थे। एक बार आ गया less than equal to zero, एक बार आ गया greater than equal to zero. तो मैं क्या ऐसा लिख सकता हूँ कि V T is equal to क्या है, जीरो के इक्वल है। तो हमने फर्स्ट केस भी कर लिया इसके अंदर, जो हमने c is greater than zero के लिए किया था, और सेकंड केस भी कर लिया। ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए हमने किया तो हमने ये प्रूव कर दिया, और इक्वल टू ज़ीरो के लिए हमने वी टी को क्या प्रूव कर दिया, यहाँ से ज़ीरो प्रूव कर दिया। तो इस तरह से हमने gronwalls inequality को प्रूव किया। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। धन्यवाद।